Dear students, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको rectangular column footing की drawing बताऊंगा। स्टूडेंट्स, इससे पहले मैंने square column footing का वीडियो अपलोड कर दिया है, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, जिससे आप उसको देख सकते हैं। तो मैंने इससे पहले आपको square column footing के बारे में बता दिया है। अब मैं बताऊंगा आपको rectangular column footing की drawing, आयताकार column footing की drawing. तो इसमें लंबाई और चौड़ाई दोनों अलग-अलग डायमेंशंस की होती हैं, जो square column footing में एक समान थी। तो आइए मैं सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ देता हूँ। Draw the plan and elevation of a rectangular column footing which dimensions are given below, take the suitable scale. मैं हिंदी में क्वेश्चन को पढ़ देता हूँ। एक आयताकार column footing का प्लान तथा एलिवेशन खींचिए जिसके डाटा नीचे दिए गए हैं, उचित स्केल का प्रयोग करें। आपका जो गिवन डेटा है इसमें फाउंडेशन दिया है 2.5 लंबाई है, दो इसकी 2 मीटर चौड़ाई है और 0.9 मीटर यानी कि 90 सेंटीमीटर इसकी गहराई है। ये आपका दिया है। जो Indian standard heavy beam, Indian standard heavy beam column है, ये 500 mm लंबाई इसकी है और 300 mm चौड़ाई है। उसके बाद रिइंफोर्समेंट बार फाउंडेशन में 16 mm डायमीटर के और 20 बार्स किसमें लंबाई में और 16 बार्स चौड़ाई में लगाई गई हैं। दोस्तों square column footing में हमने जो लगाया है 16 mm डायमीटर के बार्स को लगाया है, केवल 16 बार्स, क्योंकि स्क्वायर में दोनों साइड में क्या होंगी, बराबर लगेंगी, लेकिन इसमें लंबाई में अधिक लगेंगी और चौड़ाई में कम लगेंगी। उसके बाद रिइंफोर्समेंट बार्स जो है कॉलम में वो 20 mm डायमीटर की हैं और 6 लगी हैं। स्टीरप्स 6 mm डायमीटर के 200 mm सेंटर टू सेंटर हैं। कुछ डेटा जो नहीं दिया रहेगा उसको आपको अज्यूम भी करना है, जिसमें से फाउंडेशन कंक्रीट की गहराई 300 mm है, कवर 40 mm है, इंड एज जो किनारे पे एज होता है 140 है और थिकनेस जो बॉटम कंक्रीट ब्लॉक का है वो आपका 80 mm है। स्केल हमने लिया है वन रेशियो ट्वेंटी का। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं इसकी drawing को खींचना। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, जो फाउंडेशन की जो हम फ्रंट खींचेंगे, फ्रंट एलिवेशन, उसमें हमें लंबाई दिखाई देगी। ये क्या है, फाउंडेशन की लंबाई है, और ये क्या है, चौड़ाई है, और ये क्या है, गहराई, डेप्थ है। तो लंबाई 2.5 दिखाई देगी। 20 के स्केल पर चेंज करेंगे, तो आइए चेंज कर लेते हैं। 20 के स्केल पर 2.5, 2.5 मीटर का मतलब हुआ 250 सेंटीमीटर, और इसको स्केल पर चेंज कर लेंगे यानी कि 20 से डिवाइड कर देंगे तो ये 12.5 सेंटीमीटर आ गया। आइए 12.5 सेंटीमीटर की सबसे पहले हम लोग क्या कर लेंगे, एक लाइन खींच लेंगे। तो ये इस प्रकार से हम लोग 12.5 सेंटीमीटर की एक लाइन ये खींच लेंगे।
ये आपको दिखाई दे रहा होगा। उसके बाद क्या करेंगे, जो डेप्थ है फाउंडेशन कंक्रीट की तीन सौ एम एम दिया है आपका, तो इस तीन सौ एम एम को हम लोग क्या कर लेंगे, स्केल पर चेंज कर लेंगे। तीन सौ को स्केल पर चेंज करने के लिए बीस की स्केल है तो बीस से डिवाइड कर देंगे तो पंद्रह एम एम आ जाएगा। दोनों साइड से पंद्रह एम एम इसको क्या कर लेंगे, ऊपर की तरफ इस प्रकार से खींच लेंगे। इस साइड में भी पंद्रह एम एम ऊपर की तरफ इसको हम लोग खींच लेंगे। उसके बाद ये जो यहाँ से यहाँ तक था इसका आधा मिड पॉइंट पे हम लोग पॉइंट कर लेंगे और जो फाउंडेशन की डेप्थ है 0.9 मीटर, इसका मतलब कि 90 सेंटीमीटर, 90 सेंटीमीटर को स्केल पर चेंज कर लेंगे। 90 सेंटीमीटर डिवाइडेड बाई 20, ये 4.5 सेंटीमीटर आ गया। तो 4.5 सेंटीमीटर हम लोग क्या कर लेंगे, ये मिड पॉइंट से इसका जो मिड पॉइंट था 12.5 का एक मिड पॉइंट कितना आया था, ये आया था 6.25, 6.25 लगभग यहाँ आया था। और इसके मिड पॉइंट से हम लोग क्या कर लेंगे, ये 6.25 के मिड पॉइंट से हम लोग लगभग क्या कर लेंगे, ये यहाँ से जो हमारी ये 4.5 गहराई आई है, 4.5 सेंटीमीटर जो हमारी गहराई आई है फाउंडेशन की, इसको खींच लेंगे। तो आइए 4.5 सेंटीमीटर पे एक पॉइंट यहाँ पे लगा लेंगे। ये हमने एक 4.5 पे पॉइंट लगा लिया है। अब क्या करेंगे, इसके बाद जी इसके बाद हम क्या करेंगे, तो इसके बाद यहाँ से जो हमारा कॉलम है 500 mm सामने से देखने पे ये जो 500 mm दिखाई देगा हमको, जो हमारी लंबाई है एलिवेशन में दिखाई देगी, इसको स्केल पर चेंज कर लेंगे। तो 500 इसको 20 के स्केल पर चेंज कर लेंगे तो ये 25 mm आ गया। 25 mm का आधा साढ़े बारह, साढ़े बारह लेफ्ट साइड में और साढ़े बारह राइट साइड में एक पॉइंट बना लेंगे। साढ़े बारह एम एम, ये साढ़े बारह एम एम लेफ्ट साइड में और फिर यहाँ से साढ़े बारह एम एम राइट साइड में ये एक पॉइंट बना लेंगे। और इसको क्या करेंगे, इसको इससे हम लोग इस तरीके से मिला देंगे। ये ये इस तरीके से इसको हम लोग क्या कर देंगे, मिला देंगे। उसके बाद इसको ऊपर की तरफ हम लोग खींच देंगे। ये ये इस तरीके से हम लोग ऊपर की तरफ खींच देंगे। अब क्या करेंगे, तो अब इसमें जो हमारी बॉटम कंक्रीट ब्लॉक की थिकनेस है 80 एम एम, इसको हम लोग क्या कर लेंगे, खींच लेंगे। 80 एम एम को हम लोग खींच लेंगे। दोस्तों ये एज्यूम डेटा में पहला है हमारा डेप्थ ऑफ फाउंडेशन, दूसरा है कवर, तीसरा है इंड एज, और चौथा क्या है आपकी थिकनेस है बॉटम कंक्रीट ब्लॉक की। तो बॉटम कंक्रीट ब्लॉक 80 एम एम है, स्केल पर चेंज कर लेंगे। 80 डिवाइडेड बाई 20, ये आपका आ जाएगा 4 एम एम के बराबर। तो ये 4 एम एम हम क्या कर लेंगे, यहाँ से पॉइंट करके ये, और इसको यहाँ पर ये खींच लेंगे। ये हमारा क्या है, तो ये हमारा है 80 एम एम जो बॉटम कंक्रीट ब्लॉक है इसकी थिकनेस। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद यहाँ पर कवर लगा लेंगे। यहाँ क्या करेंगे, कवर हम लोग प्रोवाइड कर लेंगे। तो जो कवर है आपका दिया है 40 एम एम, 40 एम एम यहाँ कवर दिया है। 40 एम एम को स्केल पर चेंज करेंगे, लगभग 2 एम एम के बराबर आएगा। और इसको इस तरीके से रख के, ये 2 एम एम जो हमारा कवर है इसको इस तरीके से रख के, और क्या करेंगे, इंड एज 140 दिया है, इंड एज 140, इसको डिवाइड कर देंगे 20 के स्केल पर 7 एम एम आ जाएगा। दोनों साइड से किनारे से हम लोग इस साइड से भी 7 एम एम और इस साइड से भी 7 एम एम छोड़ के खींच लेंगे। तो आइए यहाँ से 7 एम एम छोड़ देते हैं, ये इस प्रकार से, और इस साइड से भी 7 एम एम छोड़ देते हैं। ये इस प्रकार से हमने ये कवर खींच लिया और इसको कुछ इस प्रकार से यहाँ पे क्या कर देते हैं, मिला देते हैं ये। अब क्या करेंगे, अब इसमें भी कवर हम लोग प्रोवाइड कर देंगे। तो आइए इसमें भी 2 एम एम का हम लोग कवर प्रोवाइड कर देते हैं, ये कुछ इस प्रकार से। और नीचे से इस कवर को हम लोग कितना छोड़ देते हैं, 5 एम एम के बराबर छोड़ देते हैं। नीचे से ये लगभग 5 एम एम छोड़ दिया जाता है। ठीक इसी प्रकार इस साइड से भी 2 एम एम का कवर होगा, ये आपका 2 एम एम का कवर होगा, और नीचे से ये 5 एम एम इसको हम लोग छोड़ के ये इस प्रकार से ड्रा कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे 12D या 300 एम एम जो भी अधिक होता है, मैंने पिछले वीडियो में बताया था कितना, 12D, 12D या 300 एम एम जो भी अधिक होगा इतना हम लोग क्या करते हैं, इस छड़ को इस साइड में मोड़ देते हैं। तो 12D यानी कि 12 इंटू डी का मतलब होता है जो कॉलम में बार लगी होती है 20, ये कितना आ जाएगा 240 एम एम। 240 से अधिक है 300, तो 300 हम क्या कर लेंगे, इसको इस साइड में बढ़ा लेंगे। तो 300 जब इसको इस साइड में बढ़ाएंगे तो 300 के स्केल पर चेंज कर लेंगे, 3 डिवाइडेड बाई 20, ये आ जाएगा 15 एम एम। 15 एम एम यहाँ से इसको इस साइड में और यहाँ से इस साइड में भी कितना पंद्रह एम एम इसको मोड़ देते हैं। ये जो छड़ होती है कॉलम में लगी हुई। उसके बाद सेंटर में भी हम लोग क्या कर देते हैं, एक बार लगा देते हैं। चूँकि हम लोग देखते हैं कि ये इस प्रकार इस प्रकार से हमारा जो कॉलम होता है rectangular column, ये इस प्रकार से दिखाई देता है। तो यहाँ पे एक बार लगी होती है, यहाँ पे, यहाँ पे एक, यहाँ पे एक, यहाँ पे एक और यहाँ पे एक। जब इसको हम इस तरीके से देखेंगे इस साइड से तो हमें एक दो तीन बार दिखाई देंगी। तो एक और दो को तो हमने बना लिया, तीसरी वाली को क्या करना है, यहाँ पे दिखा देना है। तो आइए तीसरी वाली को भी हम लोग यहाँ पर इस तरीके से क्या कर देते हैं, दिखा देते हैं ये। उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे इसको हम लोग कंटिन्यूअस कर देंगे। तो आइए यहाँ पे हम लोग इसको कंटिन्यूअस कर देते हैं। ये इसको इस तरीके से कंटिन्यूअस कर देंगे। इसके बाद क्या करेंगे, इसमें जो नंबर ऑफ बार्स हैं लगाते हैं, तो इसमें हमारी 2.5 जो लेंथ है इसमें 20 बार्स लगी हैं। कितनी, 20। तो 2.5 को हमने स्केल पर चेंज किया था तो ये हमारा 12.5 सेंटीमीटर आया था, 12.5 सेंटीमीटर आया था। और इसमें से इधर 7 और इधर 7, 14 निकल गया था। तो ये 12.5 सेंटीमीटर का मतलब होता है, 12.5 सेंटीमीटर का मतलब होता है कि 125 एम एम। ये कितना होता है, 125 एम एम। और इसमें से माइनस कर देंगे 14, तो ये आपका आ जाएगा लगभग 111 एम एम। 111 में जब 20 से हम लोग डिवाइड करेंगे ये, तो ये हमारा आ जाता है पाँच दशमलव पाँच, साढ़े पाँच एम एम की डिस्टेंस पे हम लोग जो बार से इनको प्रोवाइड करते हैं। किसमें, ये जो हमारा कवर होता है इसमें, तो साढ़े पाँच के डिस्टेंस पे हम लोग क्या कर देते हैं, कवर्स को प्रोवाइड इस तरीके से हम लोग कर लेंगे। एक दो तीन चार, ऐसे ऐसे हम लोग। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें तथा बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन आसानी से मिलता रहे और वीडियो को लाइक करना न भूलें। ये इस प्रकार से लगा देंगे। इस प्रकार से ये जो छड़े हैं इनको हम लोग इसमें दिखा देंगे। ये इस तरीके से थोड़ा सा बड़ा बड़ा इसको दिखा देंगे हम लोग इस तरीके से। ये लगभग साढ़े पाँच पाँच एम एम पे आपकी जो बार्स हैं ये इस तरीके से क्या होंगी, दिखाई देंगी।
ये इस तरीके से हम लोग क्या कर लेंगे, इनको लगा लेंगे। इसके बाद इसमें भी दिखा देंगे एक दो, और इसमें भी दिखा देंगे यहाँ पर एक दो बार्स को। इसके बाद इसमें स्ट्रिप्स लगा देंगे जो हमारी स्टीरप्स होती हैं। स्टीरप्स जो छल्ले होते हैं, छल्ले के बारे में मैंने आपको बताया था, जो रिंग बनाई जाती हैं छड़ों को बांधने के लिए जो रिंग बनाई जाती है उसी को हम लोग स्टीरप्स बोलते हैं। तो ये स्टीरप्स जो हैं सिक्स एम एम डायमीटर की हैं और दो सौ एम क्या है, सेंटर टू सेंटर है। दो सौ M M centre to centre है। दो सौ M M centre to centre का मतलब इनके बीच की जो गैपिंग होगी वो कितनी होगी, दो सौ एम एम, यानी कि दस एम एम के बराबर। स्केल पर कितना आ गया, दस एम एम। तो दस दस एम एम पे इसमें हम लोग क्या कर लेते हैं, स्टीरप्स प्रोवाइड कर लेते हैं। कितने पर, दस दस पे। ये कुछ इस प्रकार से, ये तो ये इस प्रकार से इनको हम लोग क्या कर लेते हैं, प्रोवाइड कर लेते हैं। ये दस दस एम एम की डिस्टेंस पर ये जो हमारे स्टीरप्स होते हैं इनको ये, ये कंटिन्यूअस करने का मतलब होता है कि हमारा कॉलम और ऊपर तक गया होगा। ये हमारा क्या होता है, ये हमारा जीएल होता है। ये क्या होता है, जीएल होता है। ये, ये क्या है आपका जीएल है, जिसको हम लोग इस प्रकार से दिखा देते हैं। इस प्रकार से हम लोग इसको दिखा देते हैं जीएल को। अब क्या करेंगे, अब इनकी डायमेंशनिंग कर लेंगे और इसमें जो कंक्रीट, इसमें जो कंक्रीट है इसको लगा लेंगे। तो आइए इसमें कंक्रीट्स को लगा लेते हैं। ये दोस्तों मैंने पिछला जो square column footing का वीडियो बनाया है और आपको बताया है, उसका लिंक भी मैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दिया हूं, जिसको आप देख सकते हैं। ये कुछ इस प्रकार से ये जो हमारी है ये सीमेंट कंक्रीट इसमें लगी है one ratio four ratio eight की। ये हमारी क्या है, ये हमारी बॉटम कंक्रीट ब्लॉक है, जिसकी थिकनेस कितनी है, अस्सी एम एम के बराबर है। अब हम लोग क्या कर लेंगे, अब डायमेंशनिंग कर लेंगे, जितनी भी डायमेंशन है उनको हम लोग दिखा लेंगे। तो आइए डायमेंशंस को दिखा लेते हैं।
ये हमारा है दो दशमलव पाँच मीटर। ये यहाँ से यहाँ तक हमारा जो है ये अस्सी एम एम है। फिर ये यहाँ से और जो यहाँ तक है ये हमारी फाउंडेशन की फाउंडेशन कंक्रीट की गहराई है, ये तीन सौ एम एम है, तीन सौ एम एम है। उसके बाद हमारी जो फाउंडेशन है इसकी डेप्थ है जो जीरो पॉइंट नाइन मीटर है, जीरो पॉइंट नाइन मीटर जो फाउंडेशन है इसकी डेप्थ है। उसके बाद ये हमारी बॉटम कंक्रीट ब्लॉक है एट्टी एम एम की, one ratio four ratio eight cement concrete है। ये हमारा एंड एज है एक सौ चालीस एम एम और ये हमारे स्टीरप्स हैं, स्टीरप्स हैं जो सिक्स एम एम डाया के हैं। कितने? सिक्स एम एम डायामीटर के हैं और दो सौ सॉरी दो सौ M M centre to centre हैं। कितने हैं? दो सौ M M centre to centre हैं। ये जो हमारी है ये बार्स हैं जो कॉलम में लगी हैं, रिइंफोर्समेंट बार्स। कॉलम में रिइंफोर्समेंट बार्स हैं जो 20 एम एम डायमीटर की हैं। कितने की हैं? 20 एम एम डायमीटर की हैं। ये हमारा कवर है जो 40 एम एम का है। ये हमारा कॉलम है जो 500 एम एम इस साइड से देखने पे दिखाई देता है, 500 एम एम हमें दिखाई देता है इस साइड से देखने पर। और इस प्रकार से जो हम लोगों का साइड एलिवेशन है, सॉरी फ्रंट एलिवेशन है, ये हमारा कंप्लीट होता है। ये हमारा Indian standard heavy beam column है। ये हमारा क्या है? Indian standard heavy beam column है। और इस प्रकार से हमारा जो है ये फ्रंट एलिवेशन कंप्लीट होता है। यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, ये आपका क्या है, फ्रंट एलिवेशन है।
ये आपका फ्रंट एलिवेशन है। अब इसका हम लोग क्या करेंगे, अब इसका प्लान खींचेंगे। तो प्लान खींचने के लिए हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले इसका प्रोजेक्शन खींच लेते हैं। तो आइए प्रोजेक्शन खींच लेंगे। ये इसका हम लोग प्रोजेक्शन इस प्रकार से खींच लेंगे, ये कुछ इस प्रकार से। और इस साइड में इसका भी हम लोग क्या कर लेंगे, प्रोजेक्शन खींच लेंगे। ये इसको और ऊपर तक लेके जाएंगे, ये इस प्रकार से। और इसको हम लोग क्या कर लेंगे, इसको यहाँ पर मिला लेंगे। तो आइए यहाँ पर इसको हम लोग क्या करते हैं, इस तरीके से मिला लेंगे जो प्रोजेक्शन है इसको। और ध्यान रहे, अब जब ये लंबाई है हमारी तो ये चौड़ाई जो है वो दो मीटर है। स्केल पर दो मीटर को चेंज करेंगे तो स्केल पर चेंज करेंगे दो मीटर यानी कि 200 सेंटीमीटर, और इसको डिवाइड करेंगे 20 के स्केल पर तो ये हमारा 10 सेंटीमीटर के बराबर आएगा। तो इधर से हम लोग क्या कर लेंगे, ये 10 सेंटीमीटर पे पॉइंट कर लेंगे और इसको हम लोग खींच लेंगे। ये 10 सेंटीमीटर इस प्रकार से खींच लेंगे ये, और इसको यहाँ पर इस प्रकार से क्या कर देंगे, मिला देंगे। ये इसको भी इस साइड से क्या कर देंगे, मिला देंगे। ये अब क्या करेंगे, इसमें जो कवर है इसका प्रोजेक्शन खींच लेंगे, या फिर कवर को सीधे यहाँ पे इस तरीके से पॉइंट कर देंगे। ये ये जो हमारा कवर है, और इसको हम लोग कवर जो है इंड एज, जो इंड एज की बात कर रहे हैं, ये सेवन इधर से छोड़ देंगे, सेवन एम एम छोड़ के और ऊपर की तरफ खींच लेंगे, और ऊपर से भी सेवन एम एम छोड़ के और सेवन एम एम छोड़ने के बाद इसको क्या कर लेंगे, इस तरीके से खींच लेंगे। इसको भी इस साइड से चारों तरफ से इसमें क्या करना है, सात एम एम छोड़ देना है। चारों तरफ से क्या कर देना है, सात एम एम के बराबर छोड़ देना है। तो ये हमने सात एम एम के बराबर छोड़ दिया है और इसको इस तरीके से हम लोग क्या कर लेंगे, खींच लेंगे, और यहाँ पे इसको हम लोग मिला देंगे इस तरीके से। ये उसके बाद ये जो छड़ है इसको हम लोग यहाँ पर सबसे पहले इसके जो विकर्ण है इनको हम लोग क्या कर देते हैं, मिला देते हैं। तो आइए ये जो विकर्ण है इनको इस प्रकार से हम लोग क्या कर देंगे, इस तरीके से मिला देंगे। ये ये इस तरीके से क्या कर देंगे, मिला देंगे। उसके बाद यहाँ से ये जो छड़ है ये दिखाई दे रही है हम लोगों को, ये बिल्कुल इस पॉइंट पे जाके मिल रही है और इनका हम लोग क्या कर लेंगे, इस तरीके से प्रोजेक्शन खींच लेंगे। ये इनका हम लोग क्या कर लेंगे, इस तरीके से प्रोजेक्शन खींच लेंगे। बिल्कुल इसी लाइन पे मिलनी चाहिए और ये इस प्रकार से यहाँ आएगी, इसको यहाँ पर इस तरीके से काटेगी, ये पुनः इसको इस तरीके से हम लोग क्या कर लेंगे, यहाँ पर मिलाएंगे और इसको यहाँ पर कुछ इस प्रकार से मिला देंगे। हमने क्या किया, ये यहाँ से यहाँ तक इसका प्रोजेक्शन खींचा और ये जो हमारी है ये तीन सौ एम एम के बराबर आएगा। ये तीन सौ एम एम को जब स्केल पर चेंज करेंगे तो लगभग डेढ़ के बराबर आ जाएगा। ये हमारा तीन सौ एम एम है और ये हमारा पाँच सौ एम एम के बराबर है। अब क्या कर लेंगे, इसमें जो इंड कवर है, सॉरी जो कवर है इसको भी लगा लेंगे। तो ये जो हमारा कवर है इसको हम लोग इसमें क्या कर लेंगे, इस तरीके से लगा लेंगे। तो आइए इस तरीके से हम लोग इसमें कवर को ये ये इस तरीके से हम लोगों ने क्या किया, लगा लिया। उसके बाद जो ये हमारी बीच में सामने से दिखाई दे रही है बार, इसको यहाँ पर पॉइंट कर लेते हैं। ये हमारी यहाँ पे होती है और चारों कॉर्नर्स पे हम लोग बार्स को यहाँ पे इस प्रकार से लगा लेते हैं। ये और इस प्रकार से हमारी एक दो तीन चार पाँच छः बार्स जो हमारी rectangular column footing है इसमें बार्स दिखाई देते हैं। अब क्या करेंगे, अब इसमें ये जो बार्स दिखाई दे रही है हम लोगों को, इन्हीं का क्या कर लेना है, प्रोजेक्शन खींच लेना है। तो इन्हीं का प्रोजेक्शन हम लोग खींच लेंगे। तो ये लगभग पाँच साढ़े पाँच पाँच एम एम पे है, तो साढ़े पाँच पाँच एम एम पे हम लोग क्या कर लेंगे, इस तरीके से पॉइंट कर लेंगे साढ़े पाँच पाँच एम एम पे और इनको क्या कर देंगे, खींच देंगे। ये इस तरीके से पॉइंट करके आप लोग क्या कर लेंगे, खींच लेंगे। ये लगभग पाँच पाँच एम एम पे इस तरीके से क्या करना है, खींच लेना है। ये ये इस तरीके से क्या हो जाएंगी, ये ड्रा हो जाएंगी। कितने डिस्टेंस पे, तो पाँच पाँच एम एम की डिस्टेंस पे ड्रा हो जाएंगी। ये हम लोग जितने भी बार्स हैं इनको प्रोवाइड कर लेंगे।
ये। ये इस प्रकार से दिखाई देंगी। ये जो हमारी footing में बार्स हैं, ये ये हमारी जो footing में बार्स हैं इस तरीके से दिखाई देंगी। स्टूडेंट्स, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें तथा जितना से जितना हो सके चैनल को शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और मैंने आपके RCC drawing का प्लेलिस्ट बना के वीडियो को डाल दिया है, सभी वीडियोज आपको प्लेलिस्ट में ही मिल जाएंगी आसानी से जब आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तब। तो ये इस प्रकार से हमने क्या किया, ये, ये हमने बार्स यहाँ पे लगा दिया। और इसी तरीके से इसमें भी पाँच पाँच एम एम की डिस्टेंस पे ये क्या करेंगे, बार्स को लगा देंगे। ये इस तरीके से ये हम लोग क्या कर लेंगे, बार्स को इस साइड में भी लगा देंगे। I hope कि आपको ये समझ में आ रहा होगा क्लियरली। ये ये कुछ इस तरीके से हम लोग क्या कर लेंगे, बार्स को इनमें प्रोवाइड कर लेंगे। ये हमारी फाउंडेशन में कुछ इसी प्रकार से बार्स दिखाई देंगी, लगभग पाँच पाँच एम एम की डिस्टेंस पे। ये ये हमारी स्केल पे पाँच पाँच एम एम आई है, एक्चुअल में ये पाँच पाँच एम एम पे नहीं होती हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। ये कुछ इस प्रकार से हमारी क्या हो गई, बार्स प्रोवाइड हो गई। ये हमारा कितना है, ये जो सामने से दिखाई दे रहा है हमको, ये जो है ये आपका 500 mm है और ये जो है 300 mm है। ये कितना है, तो ये आपका 300 mm है। ये आपका इस प्रकार से प्लान तैयार हुआ और ये इसकी जो लंबाई है जो सामने से दिखाई दे रही है ये, ये आपकी 2.5 मीटर है और ये जो चौड़ाई है आपकी ये 2 मीटर है। ये कितनी है, तो ये आपकी 2 मीटर है। और इस प्रकार से ये आपका जो प्लान है ये कंप्लीट होता है। ये जो है आपका ये इंड एज है जो 140 एम एम है। और इस प्रकार से आपका जो है पूरा rectangular column footing कंप्लीट हुआ। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो मैं एक बार फिर से शुरू से आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हमने क्या किया, 2.5 मीटर फ्रंट में दिखने वाली जो फाउंडेशन की लंबाई है इसको हमने खींच लिया, स्केल पर चेंज किया, 12.5 सेंटीमीटर के बराबर आया। उसके बाद हमने दोनों साइड में 300 सौ एम एम जो कंक्रीट फाउंडेशन कंक्रीट की डेप्थ दिया है 300 सौ एम एम को स्केल पर चेंज किया, 1.5 सेंटीमीटर आया, इसको हमने खींच लिया। उसके बाद इसका मिड पॉइंट लिया, मिड पॉइंट लेके और यहाँ से क्या किया, जो फाउंडेशन की डेप्थ है 90 सेंटीमीटर, नौ जीरो दशमलव नौ मीटर या 90 सेंटीमीटर, स्केल पर इसको चेंज किया तो साढ़े चार सेंटीमीटर है। साढ़े चार सेंटीमीटर ऊपर जाके हमने एक पॉइंट कर लिया और साढ़े चार सेंटीमीटर पे पॉइंट करने के बाद दोनों साइड में जो कॉलम है 500 सौ एम एम का, इसका आधा इस साइड में और आधा इस साइड में हमने क्या कर दिया, पॉइंट कर लिया और उस पॉइंट को इस जो ये है यहाँ कॉर्नर से इसके मिला दिया, फिर इस यहाँ से इसको इसको मिला दिया।
यही हमारा क्या होता है, 0.9 मीटर ग्राउंड लेवल होता है। इसके बाद हमारा कॉलम ऊपर की तरफ जाता है। तो ये कॉलम में हमने उसके बाद क्या किया, ये दोनों साइड से सात एम एम, एक सौ चालीस को स्केल पर चेंज किया तो सात आया, तो सात यहाँ से छोड़ के और इसमें हमने कवर लगा दिया और बार्स को प्रोवाइड कर दिया। कितनी, टोटल बीस बार्स को प्रोवाइड कर दिया। बीस को जब प्रोवाइड किया इसमें तो उसके बाद हमने क्या किया, ये जो कॉलम में बार्स हैं इनको कितना, तो इनको हमने यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ, ये ट्वेल्व डी, ये कितने के बराबर, तो ये ट्वेल्व डी या तीन सौ एम एम के बराबर इनको, और इस साइड में हमने क्या किया, घुमा दिया। इनमें से जो अधिक हो, ट्वेल्व डी को हमने स्केल पर चेंज सॉरी चेंज किया, मल्टीप्लाई करके कैलकुलेट किया तो 240 आया। 240 क्या है, 300 से छोटा है, तो अधिक वाले को लेना होता है तो 300 हमने यानी कि डेढ़ सेंटीमीटर इसको इस साइड में बढ़ा दिया, इस साइड में डेढ़ सेंटीमीटर बढ़ा दिया। मिडिल में जो हमें ये बार दिखाई देती है इसको हमने खींच लिया था। उसके बाद इसको कंटिन्यूअस कर दिया कि ये कॉलम हमारा जितना ऊपर चाहे जा सकता है। और इस प्रकार से हमारा जो है ये कॉलम का फ्रंट एलिवेशन कंप्लीट हुआ और इन्हीं का प्रोजेक्शन हमने खींच दिया। उसके बाद से क्या किया, दो दशमलव पाँच का ये हमारा लंबाई दिखाई दे रही थी और दो मीटर चौड़ाई को हमने खींच लिया। दो मीटर जो चौड़ाई है ये फाउंडेशन की इसको खींच लिया। उसके बाद इसमें पाँच सौ एम एम जो हमारी कॉलम है, पाँच सौ एम एम इसकी लंबाई है और तीन सौ एम एम जो चौड़ाई है इसको हमने दिखा दिया। और उसमें हमारा जो कवर है इसको खींच लिया हमने। और कवर को खींचने के बाद इसमें क्या कर देंगे, इसमें ये जो दिखाई दे रहा है हमारा, इसको हम इस प्रकार से ड्रॉ कर लेंगे। अब क्या करेंगे, अब इसमें जो हमारी बार्स हैं इनको सिक्स बार्स को हमने दिखा दिया कि सिक्स बार्स इसमें लगी हुई हैं। उसके बाद इसकी भी डायमेंशंस दिखा दी, ये कितना है, ये इंड एज है, चारों तरफ से जो इंड एज हम लोग छोड़, छोड़े रहते हैं। और इस प्रकार से ये हम लोगों का जो वीडियो है ये कंप्लीट हुआ। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो थैंक यू आज के लिए। ये हमारा rectangular column footing कंप्लीट हुआ। और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें तथा बेल आइकन को प्रेस कर दें और वीडियो को लाइक करें। Thank you.